दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं मिस्टर Richard Templar के book the rules of money से रूल नंबर 43 के बारे में। और रूल नंबर 43 कहता है कि don't rent buy home, यानी कि किराया चुकाते रहने से बेहतर है कि आप अपना घर ज़रूर खरीदें। दोस्तों, हम सभी को रहने के लिए एक घर की ज़रूरत होती है। अब वो घर किराए पे भी हो सकता है या फिर वो घर हमारा खुद का अपना भी हो सकता है। तो अगर हमारा अपना घर है तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग जो अपने काम के सिलसिले में शहर में रहते हैं, एक दूसरी जगह पे रहते हैं, वहाँ पे खुद का उनका अपना घर नहीं होता है। तो ऐसे में ज़्यादातर लोग किराए पे यानी रेंट पे घर लेते हैं और वहाँ रहते हैं। और किराए पे चुकाया जाने वाला पैसा हमारा एक एक्सपेंस होता है जो हमें हर महीने पे करना होता है और हमारी कमाई का एक फिक्स हिस्सा हर महीने किराए पे खर्च होता रहता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें तय करना होगा कि क्या हम किराए के मकान में रहें या फिर खुद का घर खरीदें। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि हम में से ज़्यादातर लोगों के पास इतना पैसा नहीं होता कि हम खुद के पैसे से, अपने पैसे से कोई घर खरीदें या कोई घर बनाएं। अक्सर हमें मकान खरीदने के लिए, घर खरीदने के लिए होम लोन यानी कर्ज लेना पड़ता है और हम जब होम लोन लेते हैं तभी हम अपना खुद का घर बना पाते हैं या फिर खरीद पाते हैं। तो अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट सवाल ये आता है कि क्या ये नियम ये कह रहा है कि आपको होम लोन ज़रूर लेना चाहिए और घर खरीदना चाहिए? क्योंकि अगर ये नियम ये कह रहा है कि आपको होम लोन लेना चाहिए और घर खरीदना चाहिए तो ये तो बहुत ही उल्टी बात हो गई, क्योंकि इससे पहले इस बुक में हमने ये देखा है कि बार-बार ये समझाया गया है कि आपको लोन्स नहीं लेने हैं, लोन्स लेना पागलपन है, आपको लोन से दूर रहना है, कर्ज से दूर रहना है। तो वापस से हमें होम लोन लेकर घर खरीदना चाहिए, ये कैसे एक अच्छा फैसला हो सकता है? तो दोस्तों ध्यान दीजिए कि इसमें कोई भी शक नहीं है कि लोन से आपको दूर रहना है और लोन्स आपको नहीं लेना है। तो फिर यहाँ पे किया क्या जाए? आप लोन्स भी नहीं लेंगे और घर भी अपना खरीद लेंगे, ऐसा कैसे पॉसिबल है? हाउ इज़ इट पॉसिबल कि आपके पास घर खरीदने के लिए पूरा पैसा भी ना हो और आप लोन भी ना लें और घर खरीद लें, ऐसा कैसे पॉसिबल है? तो दोस्तों इस सवाल का जवाब ये है कि सबसे पहले आपको होम लोन को कर्ज की बजाय निवेश समझना है। जी हाँ, आपको होम लोन को लोन की तरह से नहीं बल्कि एक निवेश की तरह से देखना है। जी हाँ, सीधा सीधा यह पॉसिबल नहीं है कि जब आपके पास खुद का पैसा नहीं है घर खरीदने के लिए तो आप बिना लोन लिए घर खरीद लें। आपको होम लोन तो लेना ही पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे ट्रिक ये है कि आपको उस होम लोन को लोन की तरह से नहीं देखना है बल्कि एक निवेश की तरह से देखना है कि जो आप निवेश कर रहे हैं और आप वहाँ पे घर खरीद रहे हैं। तो इस तरह से यहाँ पे आपको ये समझना है कि आप लोन नहीं बल्कि निवेश करते हुए घर खरीद रहे हैं। और यही है इस वीडियो का खास मैसेज कि आपको होम लोन को एक investment, एक निवेश की तरह से देखना है और उस निवेश के थ्रू आप अपना खुद का घर खरीद सकते हैं, खुद का घर बना सकते हैं।
और ऐसा करके आप रेंट पे चुकाए जाने वाले बहुत सारे पैसे को सही तरह से यूज कर सकते हैं, निवेश कर सकते हैं और उस निवेश से आप यहाँ पे अपने लिए अपना खुद का घर बना सकते हैं। दोस्तों, ये सही है कि होम लोन की वजह से हमारे ऊपर एक लोन का बर्डन होता है, उसकी ईएमआई हमें पे करनी होती है, लेकिन उस होम लोन की ईएमआई की वजह से ही हम अब एक एसेट क्रिएट कर पाते हैं, क्योंकि वास्तव में घर एक एसेट यानी संपत्ति भी है जिसका हमें बाद में फ़ायदा होता है। जब हम लोन को चुकता कर देते हैं तो उस संपत्ति को हम बेच सकते हैं, वहाँ पे हमें प्रॉफिट भी मिल सकता है। दूसरा विकल्प ये है कि उस घर को किराए पे देके हम किराए के रूप में इनकम भी कमा सकते हैं। इसके अलावा अगर हमने पहले छोटा घर लिया हुआ है, उस घर के लोन को हम पूरा कर देते हैं तो वहाँ से जो हमें पैसे मिलेंगे उस पैसे को यूज़ करके हम अपने लिए एक बड़ा घर, मनपसंद घर ले सकते हैं, बना सकते हैं। तो दोस्तों, आई होप कि आप अच्छी तरह से आप समझ पा रहे होंगे कि आप बिना होम लोन का बोझ लिए अपना घर कैसे ले सकते हैं। और इसका सिंपल जवाब यही है कि आपको अपनी इनकम में फिट बैठने वाला एक होम लोन लेना है और उस होम लोन को आपको एक निवेश की तरह से समझना है, उसको निवेश की तरह से देखना है, ना कि लोन की तरह से। अगर आप अपनी आमदनी में फिट बैठने वाला सफिशिएंट लोन लेते हैं और वहाँ पे उस होम लोन की ईएमआई के थ्रू अपना एक घर खरीद पाते हैं तो ये बिल्कुल वही होगा कि आपने बिना लोन लिए अपना घर खरीद लिया, क्योंकि आप जो होम लोन के ईएमआई का पैसा चुका रहे हैं वास्तव में वो एक investment भी है। बस यहाँ पे शर्त ये है, यहाँ पे समझदारी ये है कि आपको अपनी औकात से बड़ा, यानी कि आपको अपनी आमदनी का एक बहुत बड़ा हिस्सा ईएमआई में पे नहीं करना है, आपको उतना ही ईएमआई पे करना है जो कि आपकी आमदनी में फिट बैठ सके। तो समझदारी से आपको यहाँ पे आपके इनकम में अच्छी तरह से फिट बैठने वाला होम लोन लेना है और उसका यूज़ करके ही आपको अपना घर खरीदना है। दोस्तों, एक थंब रूल के मुताबिक आप जो भी किराया भरते हैं उससे 30% या 50% ज़्यादा अगर आप ईएमआई पे करते हैं और वहाँ पे अपना खुद का घर खरीद लेते हैं तो ये आपके लिए एक बेहतर फाइनेंशियल डिसीजन है। जैसे कि मान लीजिए कि आपका किराया अगर पाँच हज़ार रुपये आ रहा है तो उसकी जगह पे अगर आप साढ़े छः हज़ार रुपया या फिर साढ़े सात आठ हज़ार तक ईएमआई पे करते हैं और अपना खुद का घर ले लेते हैं तो ये एक बेहतर फाइनेंशियल डिसीजन हो सकता है, क्योंकि सिर्फ आप एक्स्ट्रा तीन हज़ार रुपये पे करके ही अपना खुद का घर ले पा रहे हैं, जो कि एक investment भी है। और वहाँ पर आप पाँच हज़ार रुपया जो किराए में ऐसे ही पे करने वाले थे वो सीधा सीधा आप बचा पा रहे हैं और साथ ही साथ आप उसका investment भी कर पा रहे हैं, तो ये एक बेहतर फाइनेंशियल डिसीजन हो सकता है। लेकिन वहीं पे अगर आप किराया पाँच हज़ार भर रहे हैं और पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार की ईएमआई वाला लोन ले लेते हैं तो ये आपके लिए एक औकात से बड़ा लोन हो सकता है और ये आपके लिए बाद में पछताने वाला फैसला हो सकता है। तो आप ध्यान रखें कि आप उतना ही लोन लें जो कि आपकी आमदनी में फिट बैठता हो और आप उसे अच्छी तरह से चुका सकें। दोस्तों, ध्यान दीजिए कि किराए में जो भी आप पैसा चुकाते हैं उसके वापस मिलने का कोई भी चांस नहीं होता है। लेकिन अगर आप खुद का घर ले लेते हैं तो वहाँ पे जो भी आप ईएमआई में पैसा चुकाते हैं तो बाद में वो पैसा आपको ब्याज सहित मिलने का चांस होता है, क्योंकि जब आपका लोन चुकता हो जाता है तो आप उस घर के मालिक होते हैं।
आप उस घर को अलग अलग तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, उस घर को किराए पे दे सकते हैं, आप उस घर को बेचकर एक साथ एक बड़ा अमाउंट भी पा सकते हैं। तो इस तरह से सिंपली रूल नंबर 43 हमें कुछ बातें सिखाता है, जिसमें सबसे पहली बात यह है कि आपको किराए की बजाय अपना खुद का घर जरूर खरीदना चाहिए, लेकिन वहाँ पे आपको एक बड़ा लोन, अवकाश से बड़ा लोन नहीं लेना चाहिए। आपको एक इतना ही लोन लेना चाहिए जो आपकी आमदनी में सफिशिएंट अच्छी तरह से फिट बैठता हो और अपनी पूरी कमाई का 20 से मैक्सिमम 30% हिस्सा ही ईएमआई में चुकाना चाहिए। और याद रखना चाहिए कि होम लोन से लिए घर लोन चुकता होने पर आपका अपना हो जाएगा, आप उसके मालिक हो जाएंगे और घर के मालिक को बहुत सारे अलग अलग फायदे होते हैं जिसका फायदा आपको भी यहाँ पे मिलेगा। और होम लोन को अगर आप समझदारी से इस्तेमाल करते हैं तो होम लोन वास्तव में एक बहुत ही अच्छा निवेश भी है। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो बिना लोन लिए अपना घर कैसे बनाए और इसका मैसेज जरूर समझ में आया होगा और ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो, समझ में आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके सवालों का जवाब देने की जरूर कोशिश करूंगा। और अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।